नमस्कार और स्वागत है आप सबका फिर से एक बार इस कॉर्पोरेट वीडियो सीरीज़ में द प्रोफेशनल ब्रेक थ्रू में। इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से हम लोग अलग-अलग office के सिचुएशंस ले रहे हैं, अलग-अलग स्किल सेट के ऊपर बात कर रहे हैं। तो आज ऐसे ही एक स्किल्स के बारे में बात करेंगे, ऐसे ही एक टूल टेक्निक के बारे में बात करेंगे जो आपको मदद करेगी आपके प्रोफेशनल लाइफ में नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ trustworthiness इस स्किल के बारे में। Trustworthiness बेसिकली एक बेहद इंपॉर्टेंट क्वालिटी मानी जाती है एक प्रोफेशनल के लिहाज से, उसके करियर के लिहाज से। देखिए ना, कोई भी एम्प्लॉयर हो, चाहे वो बड़ा एम्प्लॉयर हो या छोटा एम्प्लॉयर हो, एवरीवन वांट्स कि ज़्यादा से ज़्यादा उनके टीम मेंबर्स ट्रस्टवर्दी रहे। तो बहुत सिंपल है, अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हैं या आप कहीं पे जॉब करते हैं तो आपको इस क्वालिटी को डेवलप करना होगा, इसको आपके अंदर जतन करना होगा। आप office में अगर ट्रस्टवर्दी बनते हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है आप आपके office में ग्रो कर सकते हैं, नेक्स्ट लेवल पर जा सकते हैं और office में डिमांडिंग पोजीशन पर आ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसी क्वालिटी के ऊपर, इसी टेक्निक के ऊपर। सबसे पहले जान लेते हैं trustworthiness का मतलब क्या होता है। बहुत सिंपल है, trustworthiness का मतलब है जो प्रोफेशनल अपने प्रिंसिपल्स को, अपने वैल्यूज़ को, जो भी office के कायदे हैं, कानून हैं, उसको फॉलो करता है, उसे ट्रस्टवर्दी कहा जाता है। अब trustworthiness के भी बहुत प्रकार होते हैं, trustworthiness प्रोफेशनल्स के मैं कहूँगा। जैसे कुछ लोग हैं जो सुपरवाइज्ड कंडीशन में ही ट्रस्टवर्दी रहते हैं, अगर उनके ऊपर कोई निगरानी कर रहा है तभी वो ट्रस्टवर्दी बिहेव करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं विदाउट एनी सुपरविजन वो ट्रस्टवर्दी रहते हैं और office के फ़ायदे के लिए, office के लिए वफादार रहते हैं मैं कहूँगा। कुछ प्रोफेशनल्स ऐसे होते हैं, सुपरविजन हो या अनसुपरविजन हो, वो खुद तो ट्रस्टवर्दी रहते हैं, लेकिन उनके सामने जो गलत चीज़ें हो रही है, उनके सामने जो कलीग्स गलत चीज़ें कर रहे हैं, उसको वो अपोज नहीं करते, उसको कन्फ्रंट नहीं करते। और 360 डिग्री में जो ट्रस्टवर्दी होते हैं, जो परिपूर्ण ट्रस्टवर्दी लोग होते हैं, वो खुद तो ट्रस्टवर्दी होते ही हैं, उनको सुपरविजन रहे या ना रहे फिर भी वो कोई भी परिस्थिति में ट्रस्टवर्दी रहते हैं। प्लस कोई office में अगर गलत काम कर रहा है, ब्लैक का काम कर रहा है, तो उसे वो कन्फ्रंट करते हैं। तो ये क्वालिटी बेहद इंपॉर्टेंट मानी जाती है दोस्तों, और आपको इसको डेवलप करना होगा। देखिए, एक उदाहरण के तौर पे समझते हैं, एक office का सिचुएशन लेते हैं। एक प्रोफेशनल है जो जिसका जॉब डिस्क्रिप्शन है, जिसका काम है सेलिंग करना, कस्टमर के साथ वो कुछ काउंसलिंग करता है, सेलिंग का पार्ट करता है और कुछ प्रोडक्ट बेचने का उसका काम है। अब इस प्रोफाइल में ये कस्टमर अगर ट्रस्टवर्दी नहीं है तो वो शॉर्ट टर्म के लिए सोचेगा। वो क्या करेगा, वो प्रोडक्ट बेचने के लिए कस्टमर को कुछ कमिटमेंट करेगा, लेकिन जैसे ही कस्टमर वो प्रोडक्ट खरीदता है फिर वो उस कमिटमेंट पर खरा नहीं उतरेगा, कुछ हिडन कॉस्ट निकालेगा, कस्टमर बाद में पे करता रहेगा कुछ हिडन कॉस्ट। आपने देखा होगा, आपने ये महसूस किया होगा, अनुभव किया होगा, सेल्स के टाइम हम लोगों को एक कॉस्ट बताई जाती है, हम लोग उस प्रोडक्ट को खरीदते हैं, लेकिन खरीदने के बाद समझ में आता है कि उसके अलग-अलग एक्सेसरीज के लिए, उसके अलग-अलग सप्लीमेंट्स के लिए हम लोगों को एक्स्ट्रा पे करना है। कुछ हिडन कॉस्ट होते हैं, कुछ हिडन चार्जेस होते हैं। उसके साथ-साथ जो कमिटमेंट हम लोगों को दिया होता है वो फॉलो भी नहीं होता है। तो ये सेल्स प्रोफेशनल जो कमिटमेंट फॉलो नहीं करता है, जो हिडन चार्जेस कस्टमर को नहीं बताता है, शॉर्ट टर्म के लिए सोचता है, वो कस्टमर सेल तो कर पाता है उस स्पेसिफिक सिचुएशन में, उस स्पेसिफिक केस में, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए वो सेल्स पर्सन, वो वर्किंग प्रोफेशनल बढ़ नहीं पाता है, क्योंकि वो कस्टमर उसे रेफरेंसेस नहीं देता है, वो कस्टमर उसे रिपीट ऑर्डर्स नहीं देता है। लेकिन एक सेल्स प्रोफेशनल जो ट्रस्टवर्दी है वो सारे चीज़ें पहले ही बता देगा, कमिटमेंट, एक रैपो बना लेगा, इन्फ्लुएंस कर लेगा कस्टमर को इस तरीके से कि उसका सर्विस ओरिएंटेशन भी ठीक रहेगा, और सर्विस ओरिएंटेशन ठीक है, वो ट्रस्टवर्दी है, तो फिर कस्टमर उसे रिपीट ऑर्डर भी देगा, रेफरेंसेस भी देगा। तो आपके पर्सनल ग्रोथ के लिहाज से भी, as well as I am saying आपके प्रोफेशनल लाइफ यानी वो, अ, कंपनी के फ़ायदे के लिए भी ट्रस्टवर्दी रहना बेहद इंपॉर्टेंट क्वालिटी है दोस्तों। तो आपको सबसे पहले तो ये जांचना होगा, मिरर टेस्ट आप कर सकते हो, आईने के सामने आप जाके बात कर सकते हो, खुद को पूछ सकते हो क्या आप कंपनी के लिए वफादार है। पहला सवाल आपको पूछना है, क्या कंपनी के लिए आप वफादार है। दूसरा सवाल पूछिए कि आपके सामने अगर कोई सेल्फ इंटरेस्ट आता है, जैसे कोई रूल बदलने से आपका उसमें नुकसान होने वाला है, तो क्या आप उस रूल को एक्सेप्ट करते हो या खुद का फ़ायदा नहीं देखते हो। अगर आप सेल्फ इंटरेस्ट की बात करते हो, अगर आप सेल्फ इंटरेस्ट देखते हो और उसके हिसाब से डिसाइड करते हो कि मुझे ट्रस्टवर्दी रहना है या नहीं रहना है, तो फिर आप ट्रस्टवर्दी पर्सन नहीं है। तो आपको दूसरा सवाल पूछना है कि सेल्फ इंटरेस्ट के हिसाब से क्या मैं मेरे ओपिनियंस बदलता हूँ, क्या मैं उसके हिसाब से अपना नेचर बदलता हूँ। अगर उत्तर है हाँ, तो ट्रस्टवर्दीनेस आपको डेवलप करना होगा। तीसरा सवाल आपको पूछना है कि क्या आप खुद ट्रस्टवर्दी है एज वेल एज जो लोग बाकी आपके कलीग सबॉर्डिनेट्स जो गलत काम कर रहे हैं उसको आप कन्फ्रंट करते हैं क्या। अगर खुद ट्रस्टवर्दी है और कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं दूसरे लोगों को, फिर भी आप 100% ट्रस्टवर्दी नहीं है, क्योंकि कंपनी का नुकसान हो रहा है, आपको दिख रहा है कहीं पे, लेकिन आप उसको रोक नहीं रहे, तो आप ट्रस्टवर्दी नहीं है। तो आपको खुद ट्रस्टवर्दी होना ये तो 50% हो गया, लेकिन आपको दूसरे भी कंपनी में जो लोग हैं वो कंपनी में कुछ नुकसान कर रहे हैं क्या, वो भी आपको देखना होगा। अगर वो नुकसान कर रहे हैं तो उसको अपोज करना है, उसको कन्फ्रंट करना है, उनको एक्सपोज करना है। ये एक बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा स्किल है दोस्तों। जैसे मैंने आपको कहा था कि सिर्फ प्रोफेशनल ड्रेसेस पहन के, कम्युनिकेशन ठीक करके या ब्लेजर्स पहन के आप सही तरीके से सही मायने में प्रोफेशनल नहीं बन सकते। अगर आपको एक कंप्लीट प्रोफेशनल बनना है, अगर आपको लाइफ में ब्रेक थ्रू हासिल करना है, अगर आपको आपकी सैलरी बढ़ानी है, आपको प्रमोशन अगर चाहिए, तो आपको इन सारे क्वालिटीज़ को अपने अंदर जतन करना होगा, डेवलप करना होगा, तभी जाके आप लाइफ में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, कुछ ज़िंदगी में अपने फैमिली के लिए भी कर सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं ऐसे कौन से स्किल्स है, टूल्स है, टेक्निक्स है जिसको अपना के आप एक कंप्लीट प्रोफेशनल बनना बन सकते हैं, तो आप मेरे एक एक्सक्लूसिव कोर्स के लिए एनरोलमेंट कर सकते हैं। कोर्स है द प्रोफेशनल ब्रेक थ्रू, जिसमें तीन लेवल में हम लोगों ने डिसाइड किया है, डिस्कशन किया है कि कैसे एक प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ सकता है। अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल है जो मिड लेवल पर काम करता है या स्टार्टिंग पोजीशन पे काम करता है तो आप लेवल वन का कोर्स खरीद सकते हैं। अगर आप लीडरशिप में हैं तो लेवल टू कर सकते हैं, या फिर अगर आप मैनेजमेंट में हैं, आप एक एंटरप्रेन्योर हैं तो लेवल थ्री का आप कोर्स खरीद के आप आपके प्रोफेशनल लाइफ में ब्रेक थ्रू हासिल कर सकते हैं। सो, इसी तरह की वीडियोज, इसी तरह के टॉपिक्स मैं इस चैनल पर लेके आता हूँ। आपके डेवलपमेंट के लिए मैं बात करता हूँ। अगर आपको इस तरह के वीडियोस पसंद है, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और आने वाले वीडियोस को ट्यून कर सकते हैं। अगर वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो आप शेयर भी कर सकते हैं आपके कलीग्स के साथ, आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ, और बताइए कि कैसे ये क्वालिटीज़ हम लोगों को डेवलप करनी चाहिए, कैसे हम लोग इसको यूज़ करके लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में आप मुझे कुछ सुझाव दे सकते हैं, बता सकते हैं कि किस तरह के प्रॉब्लम्स आप फेस करते हैं ऑफिसेस में। उस विषय को लेके हम लोग डिस्कशन करेंगे, उस विषय को लेके बात करेंगे। तो आने वाले वीडियोस में भी इसी प्रकार के office के situation, skill sets, tools, techniques के ऊपर बात करेंगे और आपको एक कंप्लीट प्रोफेशनल बनाने में मैं आपकी मदद करूंगा, ये मेरा वादा है आपसे। तब तक के लिए मैं Avinash Bhaskar Chate signing off. Thank you so much. जय हिंद।